आज इस वीडियो में हम गैफी और बबलू को एक मज़ेदार कहानी पर चर्चा करते हुए देखेंगे क्या कर रहे हो बबलू? गैफी, आज मुझे स्कूल से इस कहानी को पढ़ने का हूंबक मिला है क्या तुम भी मेरे साथ इस कहानी को पढ़ना चाहोगी? हाँ, जरूर बबलू, पर ये कहानी है किसकी? ये कहानी है एक चतुर चिडिया की क्या मैं तुम्हें ये कहानी पढ़कर सुनाओ? हाँ गैफी, ये लो मेरी कहानी वाली किताब एक चिडिया थी, उसका नाम चीची था एक दिन के बात है चीची चिडिया गाए के पास बैठी थी और दाना चुग रही थी तभी गाए ने वहाँ पर गोबर कर दिया चिडिया गोबर में दब गई और उड़ ना सकी बबलू तुम्हें क्या लगता है चिडिया गोबर से बाहर कैसे निकली होगी गैफी मुझे लगता है उसने किसी से मदद ली होगी चलो कहानी में आगे बढ़कर पता लगाते हैं चिडिया ने देखा कि एक कुटा उसके पास सर गुजर रहा है चिडिया ने कहा कुटे भाई मुझे बाहर निकालो कुटे ने कहा मैं नेकालूँगा तो तुम्हें खा जाऊंगा चिडिया ने कहा हाँ ठीक है खा ले न कैफी क्या कुटे ने चिडिया को खा लिया दोस्तों क्या आपको भी ऐसा ही लगता है चलिए आगे पढ़कर पता लगाते हैं कुट्टे ने चिडिया को गोबर से बाहर निकाला चिडिया ने कहा पहले मुझे धो तो लो कुट्टा चिडिया को नल पर ले गया वह चिडिया को धो कर खाने लगा चिडिया ने कहा पहले मुझे सुखा तो लो कुट्टे ने चिडिया को धूप में रख दिया थोड़ी देर में चिडिया के पंक सूख गए अब बताओ बबलू, तुम्हें क्या लगता है कि कुट्टे ने चिडिया को खा लिया होगा? दोस्तों, आपको क्या लगता है? हाँ, कुत्ता चिडिया को खा जाएगा कहानी में पढ़ते हैं कि आगे क्या हुआ चिडिया के पंक सूखते ही वहक उड़ गई और कुत्ता उसे देखता ही रह गया सच में बहप चतुर चिडिया थी दोस्तों, अब आपकी बारी है, स्क्रीन पर दिये गए प्रश्नों के उत्तर सोच कर अपनी कॉपी में लिखने की आपको ये कहानी कैसी लगी? आपको कहानी में कौनसा केरदार पसंद आया और क्यों? अपना उतर अपने परिवार के सदस्यों और दोस्तों के साथ ये कहानी सुना कर साजा करें बच्चों इस वीडियो में हमने एक मज़ेदार कहानी पर जर्चा की